वो एक नौक आएगा तो काफी ज़्यादा लो लेकिन टी-एक्स के प्लेयोज जो हैं वो थोड़ा सा क्लोजिन कर चुके हैं स्प्रेय गौज की बात करेंगे तो वो नेट करने का प्रयास करेंगे हलांकि आखिर में इन्होंने सोचा है कि वो भी हील करते हों नजरा रहे हैं यानि कि काफी जद दलूर तो यानि कि थोड़ा सा रुक के खिलने वाले हैं तो वो साथ से कवर अप आ सकता है और चलिए फाइनली वहां पे दूसरा प्लेयर भी अलमिनेट करेंगे और इन्होंने जो नेट करा है वो काफी बढ़िया गया है और मिस्टर स्प्रे को नौक किया है अब थोड़ा सा मामला जो है वो बराबर होने वाला है तो क्या स्प्रे गौड दो रहेंगे अपना जो जीरो एलिमिनेशन पॉइंट से उसको थोड़ा सा और ज्यादा एलिमिनेशन पॉइंट में बर लेंगे वो एक नेड आता हो नजरा रहें क्या वो नेड का कनेक्शन मनने वाला है सायथ से हो सकता था और साथ से नहीं भी प्रे गौड कोसी से लगातार करते हो नजरा तो सरीय बिल्कुल भी आसान नहीं रहेगा वो आखरी वाले प्लेयर और फाइनली उनको